हेलो स्टूडेंट्स वेलकम आज हम पढ़ने वाले हैं छठी कक्षा का हिंदी। विषय है आज का हमारा हिंदी। डाकघर, पाठ एक, Upyog Hamare डाकघर यानी कि पोस्ट ऑफ़िस। Upyog Hamare यानी कि जो हमारी उपयोगी चीज़ यानी जो हमारा यूजफुलनेस है तो वो क्या है? डाकघर है। अब हम यहाँ पर पिक्चर देख रहे हैं, यानी कि हम इस चित्र को देख रहे हैं। तो इस चित्र में हम देख सकते हैं कि यहाँ पर एक यहाँ पर मैनेजर है, यहाँ पे फिर कई सारे कंप्यूटर्स पे बैठे हैं और ऐसे कई सारे यहाँ पर हमें दिख नहीं रहा है इस पिक्चर में क्लियरली, बट हम टेक्स्ट बुक की सहायता से अच्छे क्लियरली देख सकते हैं। तो यहाँ पर कई सारे लोग अपने बच्चों के साथ आए, कोई रसीद निकाल रहा है, कोई क्या कुछ कर रहा है, कई सारी चीज़ें। तो हम यहाँ पर नीचे देखेंगे, चौकटी पूर्ण करेंगे, यानी सबसे पहला जो हमारी कृति आती है तो वो क्या है, क एक यानी कि चौकट पूर्ण करा, यानी चौकट पूर्ण कीजिए, यानी कि ये जो बॉक्सेस है हमें उसे फील करना है, यानी उसमें लिखना है। डाक की खिड़कियाँ, डाक की खिड़कियाँ कौन सी कौन सी है? बचत खाता, रजिस्ट्री टिकट, रजिस्ट्री या तो ticket, money order. Money order है, बचत खाता यानी हम वहाँ पर हमारी सेविंग्स करते हैं, रजिस्ट्री यानी कुछ रजिस्ट्रेशन, कोई टिकट विकेट बुकिंग, ये सब है वो डाक की खिड़कियाँ पर यानी खिड़कियों पर लिखा है। जैसे हम इस पिक्चर में देख सकते हैं कि जो पोस्ट, ये पोस्ट ऑफिस है और यहाँ पर इस खिड़कियों के ऊपर जो लिखा है और यहाँ अलग-अलग जगह पर, तो वो यहाँ पर ऐसा बताया है। अब हम नीचे देखेंगे, क दो, निम्नलिखित चित्र का निरीक्षण कर सूचनानुसार कृतियाँ कीजिए। डाकघर में फलक पर लिखा है, यानी जो फलक पट्टी, यानी जो हमें एक नोटिस बोर्ड आता है, फलक पट्टी यानी कि नोटिस बोर्ड, तो वहाँ पर क्या है, बचत आपकी प्रगति देश की, हम आपकी आवश्यकता समझते हैं, यानी हम आपकी जो ज़रूरत है उसे समझते हैं और यहाँ पर पैसे हम सेव रखेंगे, यानी हम बचत करेंगे, वहाँ पर रखेंगे तो प्रगति क्या की होगी, देश की होगी, यानी देश का प्रोग्रेस होगा। डाकघर में कुल कितने कर्मचारी, यानी डाकघर यानी पोस्ट ऑफिस में कुल यानी टोटल, कुल यानी कि टोटल, यानी टोटल मिलाकर कितने लोग हैं, यानी कितने कर्मचारी, कर्मचारी यानी कि स्टाफ मेंबर्स, तो उत्तर है सात, सात लोग वहाँ पर, सात स्टाफ है।
आगे बढ़ते हैं। डाकघर में, डाकघर से किसी व्यक्ति को पैसा भेजने वाली सुविधा। अगर डाकघर से यानी किसी व्यक्ति को हमें पैसा पहुंचाना है या वो कहाँ पर भी हो, देश के कोने में, यानी वो इंटरनेशनल यानी बाहर हो या इंडिया में हो, इंडिया से बाहर हमें देना हो तो हम कर सकते हैं, यानी भेज सकते हैं। तो डाकघर से किसी व्यक्ति को पैसा भेजने वाली सुविधा, जो वहाँ पर सुविधा अवेलेबल है तो वो कौन सी है? मनी ऑर्डर, यानी जो मनी ट्रांसफ़र हम करते हैं तो उससे यहाँ पर क्या बताया? मनी ऑर्डर, यानी हमें किसी को पैसा भेजना है तो हम मनी ऑर्डर से ऐसा भेज सकते हैं। डाकघर में कौन कौन सी सूचनाएँ प्रदर्शित की गई है, यानी कौन सी कौन सी सूचनाएँ वहाँ पर नोटिस दी गई है। तो डाकघर में कई सूचनाएँ प्रदर्शित की गई है, जैसे बचत आपकी प्रगति देश की, जो नोटिस बोर्ड पर लिखा है, सूचना दी है। हम आपकी आवश्यकता समझते हैं, यानी हम आपकी ज़रूरत को समझ सकते हैं। अब यहाँ पर दूसरा, यानी दूसरा चित्र है, तो उस चित्र में यहाँ पर क्या क्या है? कैशियर, यहाँ पर लिखा है कैशियर, बचत खाता, मैनेजर, तो यहाँ पर हम इस चित्र में देख सकते हैं। तो आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर हम देखेंगे पहली कृति में निम्नलिखित चित्र का निरीक्षण कर सूचनानुसार कृतियाँ कीजिए, यानी यानी जो वो लिखा है तो उसकी हमें कृति करना है, यानी उसका फील करना है उस बॉक्सेस को। तो पहले कौन सा है? खाता खोलना, बैंक का कार्य। बैंक का कार्य कौन सा है? खाता खोलना, पैसे जमा करना, कर्ज देना, यानी कि पैसा देना जिससे हमने किसी से कर्ज लिया है यानी लोन, पैसा अदा करना यानी पैसा देना। तो ये बैंक का काम है, यानी हमारा अकाउंट खोलना, किसी को पैसा देना, हमारे पैसे सेविंग करना, फिर पैसे और किसी को देना हो तो उसे हम अदा कर सकते हैं, यानी लोन दे सकते हैं। दूसरी, बैंक कर्मचारी। बैंक कर्मचारी यानी कि जो स्टाफ है, तो वो कौन कौन है? एक मैनेजर इस पिक्चर में पिक्चर में कौन है? तो एक मैनेजर है और एक कैशियर है, जो स्टाफ है। तो कौन है? मैनेजर और कैशियर। आगे कृति ग, अपने गांव या शहर के महत्वपूर्ण स्थानों के दूरध्वनि क्रमांकों की सूची बनाएं। यानी जो दूरध्वनि यानी कि जो जो हमारे गांव या तो शहर में जो महत्वपूर्ण स्थान यानी जो इम्पोर्टेंट प्लेस है, महत्वपूर्ण यानी कि इम्पोर्टेंट स्थानों यानी कि जो प्लेस है, दूरध्वनि यानी जो वो इम्पोर्टेंट है हमारे लिए, तो वो कौन सी है? जैसे कि डाकघर, पोस्ट ऑफिस, पुलिस थाना यानी कि पुलिस स्टेशन और पाठशाला आदि, और कई सारी चीज़ें जैसे हॉस्पिटल भी आती है, वो भी एक ज़रूरत है। डाकघर यानी कि पोस्ट ऑफिस, पुलिस थाना यानी कि पुलिस स्टेशन, पाठशाला और आदि यानी कि एक्सेट्रा। पाठशाला यानी कि स्कूल, कॉलेजेस आदि यानी एक्सेट्रा और कहीं सारी अधिक चीज़ें जो महत्वपूर्ण है, जैसे हॉस्पिटल भी है। आगे बढ़ते हैं, आगे देखते हैं। यहाँ पर है पहला, बैंक का सबसे महत्वपूर्ण व्यक्ति, यानी बैंक में जो सबसे महत्वपूर्ण व्यक्ति है, यानी जो बहुत मोस्ट इम्पॉर्टेंट पर्सन है, यानी महत्वपूर्ण व्यक्ति यानी कि इम्पॉर्टेंट पर्सन। तो वो इम्पॉर्टेंट पर्सन कौन है? मैनेजर। मैनेजर वो होता है एक जो पूरा बैंक को, मैनेजर्स जो जहाँ पर भी काम करते हैं तो वो उस चीज़ को पूरा वो संभालते हैं, यानी वो हर उस चीज़ को हैंडल करते हैं, तो उन्हें मैनेजर कहते हैं। They manage all the thing. अगर ये मैनेजर बैंक में है तो वो बैंक को पूरा मैनेज करता है, या तो अगर कोई होटल में मैनेजर है तो वो होटल को मैनेज करता है, तो उसे मैनेजर कहते हैं। आगे बढ़ते हैं, बैंक में रक्षा के लिए किसे तैनात किया गया है, यानी बैंक की रक्षा करने के लिए किसे तैनात यानी किसे खड़ा किया गया है। तो बैंक में रक्षा के लिए चौकीदार, चौकीदार यानी कि वॉचमैन को तैनात किया गया, यानी कि वॉचमैन को रखा है, चौकीदार को जो हमेशा वहाँ पर देखता है, यानी चौकीदारी करता है, यानी कि संभालता है बैंक को चोरी होने से और कहीं सारी गलत गलत लोगों को अंदर जाने से। लास्ट है कथन के सामने सही सही यानी जो ये सही का टिक है, जो चिन्ह है, सही का चिन्ह और गलत चिन्ह का यूज़ करना है। तो यहाँ पर हमारा सेंटेंस है <clears throat> पहला, चौकीदार के पास बंदूक है। अब हम उस पिक्चर में, हम पिक्चर की तरफ जाएंगे और यहाँ पे पहला हम दूसरा सेंटेंस भी देख लेंगे कि बैंक में केवल महिला कर्मचारी काम करती है। चलिए पिक्चर के तरफ बढ़ते हैं। तो हम इस पिक्चर में देख रहे हैं यहाँ पर कि इस ये बैंक का पिक्चर है, यहाँ पर चौकीदार है, यहाँ पर मैनेजर है, यहाँ पर कैशियर है। कैशियर यहाँ पर एक महिला भी काम कर रही है, यहाँ पर महिला बचत खाते पर बैठी है, एक कैशियर है। तो हम सेंटेंस की तरफ जाते हैं, यानी कि सेंटेंस पहला हमारा क्या था कि चौकीदार के हाथ में बंदूक है। आप आपकी टेक्स्ट बुक की सहायता यानी आपकी टेक्स्ट बुक की मदद से आप देख सकते हैं क्लियरली पिक्चर में कि यहाँ पर चौकीदार के हाथ में बंदूक है। तो वो सेंटेंस की तरफ देखते हैं, चलिए आगे बढ़ते हैं। तो हमारा पहला सेंटेंस सही है, चौकीदार के पास बंदूक है, सही। हम सही का चिन्ह डालेंगे और बताएंगे कि हाँ कि चौकीदार के पास बंदूक है।
दूसरा सेंटेंस, बैंक में केवल महिला कर्मचारी काम करती है। नहीं, ये गलत है। हमने पिक्चर में देखा है कि महिला वहाँ पर एक कैशियर और एक बचत खाते पर के काउंटर पर बैठी थी। So students, now we are done with the chapter, यानी कि with this activity with Upyog Hamare. Hope आपको समझ आया। तो please subscribe to our channel, like, share and comment, share with your friends and with your classmates. Thank you.